गैंगस्टर की हत्या के बाद जब अगले दिन Rohini Court खुलती है तो Crime Branch के तमाम अधिकारी, Delhi Police के तमाम अधिकारी यहां पर मौके पर पहुंचते हैं। पूरे सीन को रिक्रिएट किया गया और साथ ही साथ आपको बता दें कि इस वक्त देखिए कि Police के तमाम अधिकारी यहां पर मौजूद हैं। बाकायदा बात करें तो जो सिक्योरिटी है वो चाक चौबंद है और आने वाले दिनों में कुछ ऐसी ही सिक्योरिटी रहेगी, ऐसा अनुमान भी जताया जा रहा है। इन सब के बीच आपको बता दें कि लगातार ये भी पता किया जा रहा है कि हमलावरों ने क्या कुछ दिन पहले रेंटेड अकोमोडेशन में बैठकर इस तरह की वारदात को अंजाम दिया था और यही वजह है कि अब एक एक कड़ियों को जोड़ने का काम किया जा रहा है। आपको मालूम है कि Crime Branch के तमाम अधिकारी इस पूरे वाकये की जांच कर रहे हैं। यही वजह है कि जांच अधिकारी और तमाम एविडेंस अधिकारी यहां पर पहुंचे, बाकायदा एविडेंस जुटाया गया और साथ ही साथ देखा गया कि किस तरह से ये घटना हुई होगी, किस तरह से हमलावर आए होंगे। लेकिन सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली बात यही है कि वकील के अटायर में छुप करके बदमाश आते हैं, कोर्ट रूम में खड़े रहते हैं और घटना को अंजाम देते हैं। यही वो बात है जो वकीलों को बहुत ज़्यादा परेशान करती है कि अब ये हमलावर पहले कोर्ट कैंपस के बाहर गैंग वॉर के अंदर अंजाम देते थे वारदातों को, लेकिन अब ये कोर्ट रूम के अंदर दाखिल होकर घटनाओं को अंजाम दे देते हैं। साफ है चुनौती Police को है। इन सब के बीच सुप्रीम कोर्ट और साथ ही साथ हाई कोर्ट के तमाम वरिष्ठ वकीलों ने, खुद मुख्य न्यायाधीश ने इस बाबत चिंता जताई है और दूसरी तरफ दिल्ली के पुलिस कमिश्नर ने कोर्ट कैंपस की सुरक्षा से जुड़े हुए मुद्दे पर सिक्योरिटी ऑडिट की बात कही है। कैमरामैन हिमांशु शर्मा के साथ राम किंकर सिंह, Rohini Court, Aaj Tak.